तो आप इस वीडियो के अंतक बने रही हैं तो चलिए भी ना देरके इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो आप सभी को result देखने के लिए simply search बार पर आना है और यहाँ पर आने के बाद आप सभी को simply type करना है KSP फिर SPS देना है फिर आपको टाइप करना है ONLINE.IN आप सभी को कुछ इस प्रकारश टाइप करना है इस भी ब्राउजर को ओपन करना है और आप सभी को simply search बार पर आना है यहाँ पर आने के बाद आप सभी को type करना है KSP online.IN इतना type करने के बाद यहाँ पर simply search करेंगे तो आपको यहाँ पर फॉस्ट नमर पर सो कर रहा है KSP online.IN का officially website Finally इस पर क्लिक कर देना है And then website को open कर देना है Website open करेंगे तो कुछ इस प्रकार का interface open हो जाएगा And आप सब result का बिल्कुली direct update पाना चाहते है बिल्कुल direct link पाना चाहते है तो यहाँ पर simply search bar का option सो कर रहा है यहाँ पराना है And यहाँ पराने के बाद आप सभी को type करना है SSE CHSL result ठीक है इतना type करने के बाद simply आप सभी को search कर देना है Simplish वाली update पे क्लिक कर देना है And then finally वाली update open कर देना है Update जैसे आप open करेंगे तो कुछ इस प्रकार का interface open हो जाएगा And यहाँ पर result से related information शो कर रहा जिसमें आप सभी को यहाँ पर result release date यहाँ पर शो कर रहा 25 April को finally आप रिलिस कर दिया जाएगा And आप सभी को यहाँ पर जैसे कि हमने cutoff mark देखना बताया हुआ था Category wise कैसे देखेंगे तो आप सभी को यहाँ पर cutoff mark देखने के लिए Simply आप पर category show कर रहा है And यहाँ पर cutoff mark show कर रहा तो जैसे आप general का cutoff देखना चाहते है तो यहाँ पर 165 से यहाँ पर 170 plus यहाँ पर reason wise sse chsl result 2023 link का section में आना है And आप सभी को result देखने के लिए Simply यहाँ पर officially website का link show कर रहा है And आप जिस भी result का result देखना चाहते है तो finally उसके आगे यहाँ पर officially website का link देखा है Finally आप इस पर click करके यहाँ से आप सभी result रिलीज हो जाने के बाद download कर सकते है शुकुछ इस परकार से आप सभी को result देखना है And cutoff mark आपने देखी लिया So video देखने के लिए धन्यमत